दोस्तों, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, यदि आप डेली का राशिफल, साप्ताहिक राशिफल और मासिक राशिफल जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। यहां आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 7 और 8 जून 2023 के धनु राशिफल के बारे में। जानेंगे इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे। जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। तो दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले 7 जून 2023 के बारे में। तो आषाढ़ माह का कृष्ण पक्ष का बुधवार का दिन होगा और इस दिन संकष्टी चतुर्थी होगी और बुधवार के शुभ संयोग में संकष्टी चतुर्थी पर शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। यह दिन भगवान गणेश को समर्पित होता है। साथ ही इस दिन ब्रह्म योग बनेगा, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र होगा, सूर्यदेव वृषभ राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव मकर राशि में विराजमान होंगे। यानी यहां चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में, धन भाव में विराजमान होगा। 7 जून को आषाढ़ माह की पहली चतुर्थी रहेगी और यह चतुर्थी गणेश जी को समर्पित होती है। इस दिन विशेष पूजा और व्रत किया जाता है और ऐसा माना जाता है कि इससे हर तरह की परेशानियां, कष्ट दूर होते हैं। वैसे भी गणेश जी को विघ्नहर्ता कहा जाता है, यानी कष्टों को दूर करने वाला, कष्टों को हरने वाला। तो ऐसे में बुधवार के संयोग में इस व्रत में गणेश जी की पूजा का शुभ और बढ़ जाएगा। और इस दिन ब्रह्मा और महालक्ष्मी योग भी बन रहा है, गजकेसरी योग है। तो ऐसे में इस दिन का फल और भी बढ़ जाएगा। साथ ही मां लक्ष्मी की कृपा से धन धान्य में और आपके सुखों में वृद्धि होगी। इस दिन भगवान गणेश का सच्चे मन से ध्यान करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। तो यहां चंद्रमा मकर राशि में होगा, यानी आपके द्वितीय भाव में। तो ऐसे में कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर आप निर्णय लेने में सक्षम होंगे जो आने वाले समय में आपको अच्छा फायदा देंगे और मन की यह स्पष्टता आपको सफल होने में सहायता करेगी। आज शाम साढ़े पांच बजे से साढ़े छह बजे तक का जो समय होगा वो आपके लिए काफी शुभ होगा। इस दौरान आपको घर परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा। यदि आप नौकरी करते हैं तो वहां आपके साथियों का, उच्च अधिकारियों का भी पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। तो सबके साथ मिलकर काम करने के कारण आप अपने सभी लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त करने में सक्षम होंगे। अगर आप औरों के साथ मधुर संबंध बनाने के लिए तत्पर हैं तो वो लोग भी आपकी सहायता करेंगे और आपको इस दौरान व्यावसायिक क्षेत्र में अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी।
और इस दौरान आप अपने लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त कर सकेंगे और आपके रिश्तों में भी मधुरता आएगी। साथ ही इस दिन बुधदेव वृषभ राशि में गोचर करेंगे, यानी आपके छठे भाव में विराजमान होंगे और धनु राशि के लोगों के लिए बुध सातवें और दसवें भाव के स्वामी हैं। तो इस गोचर के दौरान जीवन साथी के साथ संबंधों में समस्या का सामना आपको करना पड़ सकता है। तो ऐसे में परिवार के साथ, जीवन साथी के साथ उचित समय बिताएँ, अपनी वाणी पर संयम रखें, साथ ही अपने खर्चों पर भी ध्यान रखें, क्योंकि इस दौरान आपके खर्चे बढ़ेंगे, जो आपको मानसिक तनाव देने का काम कर सकते हैं। यदि आप व्यापार करते हैं तो आपको व्यापारी वर्ग में भी कड़ी स्पर्धा देखनी पड़ेगी। यानी मार्केट में भी आपके कॉम्पिटिटर होंगे, जहाँ आपको अपने प्रयास करने होंगे, लेकिन आपके द्वारा किए गए प्रयास, की गई मेहनत आपको आगे बढ़ाने का काम करेगी। बात करें 8 जून 2023 की तो आषाढ़ माह का कृष्ण पक्ष का गुरुवार का दिन होगा, पंचमी तिथि होगी, इंद्र योग बनेगा और श्रवण नक्षत्र होगा। सूर्यदेव वृषभ राशि में विराजमान होंगे, चंद्रदेव मकर राशि में विराजमान होंगे। राहुकाल का समय दोपहर दो बजकर चार मिनट से दोपहर तीन बजकर आठ मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा और इस दिन रवि योग बनेगा और रवि योग को सूर्य का अभिष्ट प्राप्त है, इसलिए इस दिन सूर्य की पूजा की जाती है, गाय को गेहूँ खिलाया जाता है। इस दौरान यदि आपने बाहर से कुछ पैसा लिया हुआ है तो उसे उतारने में आप सक्षम होंगे। इस दौरान की गई खरीदारी आपके लिए लाभदायी होगी। साथ ही आपके कष्ट दूर होंगे, आपकी परेशानियाँ खत्म होंगी और घर में खुशहाली होगी। चंद्रमा यहाँ आपके द्वितीय भाव में है और द्वितीय भाव में चंद्रमा स्थित होने पर यह भाव बृहस्पति, शुक्र और चंद्रमा के प्रभाव में आता है। तो शुक्र यहाँ आपके अष्टम भाव में विराजमान है और देवगुरु बृहस्पति आपके पंचम भाव में विराजमान है और गुरु की स्थिति पंचम भाव में आपके लिए काफी शुभ फलदायी है, क्योंकि यहाँ गुरु जो कि ज्ञान और धन के कारक हैं, एक शुभ ग्रह माने जाते हैं। तो गुरु यहाँ आपके ज्ञान में वृद्धि करेंगे, धन धान्य में वृद्धि करेंगे और छात्रों के लिए समय बेहद अनुकूल होगा। प्रेम संबंधों के लिहाज से भी यह समय अनुकूल होगा। संतान की ओर से कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा और आपके सभी कार्य बनते हुए नजर आएँगे। लाभ मिलने के योग बनेंगे। नौकरी करने वालों को भी कोई बड़ी ज़िम्मेदारी मिलने की संभावना होगी। साथ ही वेतन वृद्धि भी संभव है। मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा और स्वास्थ्य में भी सुधार देखने को मिलेगा। तो यहाँ स्थित चंद्रमा आपको बहुत अच्छे परिणाम देने का कार्य करेंगे। इस घर में चंद्रमा स्थित स्थित जो होता है वो मज़बूत होता है और शुक्र के खिलाफ बृहस्पति का अनुकूल समर्थन मिलता है और बृहस्पति की कृपा दृष्टि आप पर बनी हुई है।
तो ऐसे में आपको पैतृक संपत्ति से भी लाभ की प्राप्ति होगी और ग्रहों की स्थिति जो भी हो, यहां स्थित चंद्रमा आपके वंश को जरूर बढ़ाएगा। यानी जो लोग संतान की चाहत रखते हैं उन्हें कोई गुड न्यूज मिलेगी। इस राशि के जो छात्र हैं उन्हें आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, कुछ नए अवसर प्राप्त होंगे। जो लोग उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं, कहीं एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो वहां भी आपको सफलता के योग बनेंगे। यहां आपकी वाणी भी मधुर होगी, आपकी वाणी से लोग प्रभावित होंगे। परिवार का भी पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा, परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे, धन धान्य में वृद्धि होगी और परिवार का सुख भी आपको प्राप्त होगा। समाज में अच्छी स्थिति बनी रहेगी, अच्छी बचत इस दौरान आप करने में सक्षम होंगे। तो यहां द्वितीय भाव से अष्टम भाव पर चंद्रमा की दृष्टि है, तो ऐसे में आपको अपने प्रतिद्वंदियों से, विरोधियों से थोड़ा सावधान रहना होगा, क्योंकि वो आपको चोट पहुंचाने की कोशिश करेंगे। कुल मिलाकर ये जो दो दिन होंगे, इन दो दिनों में बनने वाले योग, ग्रहों की स्थिति आपको मजबूती प्रदान करेगी। इस दौरान भगवान गणेश जी, ब्रह्मा, मां लक्ष्मी और भोले शंकर की कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी। तो ऐसे में भगवान शिव की कृपा पाने के लिए कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें और हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर।